देखें, अगर आपके खिलाफ को एफ़ायर हुई है, कोगर पुलिस आपको पकड़ के ले जाती है, आरेस कर लेती है, और पुलिस कस्टेडी में होते हुए आपसे जो भी बोलती है, कि आपके अगेंस्स करना है, आप बताईए कि आप नहीं ओफेंस किया है, आपके उपर जबरजस्ति करती है, आपको डर आके धमका के आपसे confession निकालने को बोलती है और आप ऐसे confession कर देते हो कि हाँ आप नहीं ही वो अपरात किया है, आप ऐसे guilty मान लेते हो, और सब कुछ confess मतलब बता देते हो कि हाँ आप नहीं यह crime किया है, तो इसको बोले जाएंगे confession before police officer, और यह confession होता है is not to be proved, यह court में admissible नहीं होता है और relevant नहीं होता है, इसके basis पे आपको conviction नहीं माना जाएगा, is not a substantial piece of evidence, is not admissible in court, तो यह दिया गया है section 25 of Indian Evidence Act, आपको अपने rights की जानकरी होनी चाहिए, legal rights की knowledge होनी चाहिए, इसलिए मैं ऐसे useful videos आपके लिए बनाती हूँ, तो please म तेरी चानल को subscribe कीजे और मिलते हैं next video में, thank you